अभिनंदन, आभार और बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों ज्योतिष विज्ञान के इस ऐतिहासिक चैनल पर, और मैं हूँ आप सबका एस्ट्रो दोस्त RUPEN R. Shah. ग्रहों की बैलेंसिंग के दैनिक प्रयोग का सेगमेंट मास्टर की एंड सुवर्ण अक्षर, शॉर्ट फॉर्म MKSA। 24 घंटों में वैसे कोई चमत्कार नहीं होगा, ना तो आपकी जीवन की सारी समस्याएँ 24 घंटों में समाप्त होगी, या फिर रातों रात आप करोड़पति बन जाएँगे, इतना धन आएगा कि तिजोरियाँ कम पड़ जाएगी। ऐसी कोई लुभावनी टाइटल्स यहाँ पे नहीं मिलेगी। युग परिवर्तन का दशक है, बहुत कुछ हम देख चुके हैं, और 29-30 मार्च को जब फिर से षटग्रही युति बनेगी तो इस युग परिवर्तन के दशक का पूरा जो पिक्चर है उसका दूसरा पार्ट शुरू होगा, जो जब क्लाइमैक्स तक पहुंचेगा तब परिस्थितियाँ ज्यादा विपरीत बनने के ज्योतिषीय योग है। अब दो चीजें हो सकती है साहब, या तो प्रभु की लीला है ये समझकर हम सब कुछ देखते रहें, या फिर ग्रहों की बैलेंसिंग दैनिक रूप से करने की एक कोशिश करते रहें। तो उसी सेगमेंट का नाम है MKSA, 24 घंटों का एक प्रयोग। आज 26 जून है, 27 जून के लिए प्रयोग आज के इस वीडियो में दिया जाएगा। नियमितता और धैर्य, इन दो चीजों का इन्वेस्टमेंट आपको इन प्रयोगों के साथ करना पड़ेगा। नियमितता के साथ करते जाइए, लॉन्गर टर्म में आपके जीवन में बहुत सारी पॉजिटिविटी लाने में हम एक छोटा सा निमित्त बनेंगे। दिनांक 27 जून 2024 गुरुवार का दिन मास्टर की कब करनी है? सुबह स्नान करने के बाद। परिवार के साथ कर रहे हैं तो मिक्सचर इकट्ठा बना सकते हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर ले लीजिए, उसमें कुछ बूंदे घी की डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स करके एक मिक्सचर सा बना लीजिए। फिर लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर को उस मिक्सचर में डुबोइए, राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर के नीचे वाले इस पोर्शन पे लगाइए और 2-3 मिनट तक घिसते रहिए। यहाँ पे लगाना है और 2-3 मिनट तक घिसते रहना है। ये दिखाने के लिए मैं ऊपर रख रहा हूँ, आप नीचे रख के भी कर सकते हैं। 2-3 मिनट के बाद जब आपकी उंगली थोड़ी सी थक जाए, छोड़ दीजिए। 2-3 मिनट तक सूखने दीजिए और फिर पानी से हाथ धो लीजिए, साबुन से नहीं, सूखने के बाद पानी से हाथ धो लीजिए। यहाँ पे और यहाँ पे थोड़ा सा येलोइशनेस रह जाएगा। छोटा सा प्राकृतिक प्रयोग। सुवर्ण अक्षर, छोटा सा एक प्लेन पेपर लेना है, स्क्वायर चौकोर, उसके ऊपर जो अक्षर हम बताएँगे वो आपको हिंदी में लाल पेन से लिखना है। 24 घंटों के लिए उस पर्ची को अपने पास रखिए। दूसरे दिन जब नया सुवर्ण अक्षर आप लिखेंगे, पुरानी वाली पर्ची को बीच में से दो भाग में फाड़ दीजिए। घर के बाहर किसी भी पेड़ या पौधे के नीचे रख दीजिए। पेड़ पौधा नहीं है तो कहीं पे साइड पे रखिएगा, किसी का पैर वगैरह ना पड़े। कागज को डस्टबिन में मत डालिए और जलाइएगा मत।
सब कुछ पॉसिबल नहीं है तो लास्ट ऑप्शन में अपने उल्टे हाथ की हथेली के सेंटर में लिखिए। राइट ही है तो लेफ्ट हैंड की हथेली के सेंटर में, लेफ्ट ही है तो राइट हैंड की हथेली के सेंटर में। अक्षर भी एक विज्ञान होता है। मास्टर की और सुवर्ण अक्षर इकट्ठे ज्यादा प्रभावी होते हैं, दोनों को कीजिए। कल का सुवर्ण अक्षर जो आप लिखेंगे वो है धन वाला ध। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है। अब ब्लास्टिंग बर्थडे एंड एनिवर्सरी, किसी भी वर्ष में 27 जून आपका जन्मदिन है या फिर आपकी मैरिज एनिवर्सरी है। प्रयोग एक पॉजिटिविटी पूरे वर्ष के लिए। बर्थडे है तो खुद करना है, मैरिज एनिवर्सरी है दोनों करें तो ज़्यादा अच्छा है। हल्दी पाउडर और घी को जो यहाँ पे लगा के घिसने का प्रयोग बताया, इस छोटे से प्रयोग को आने वाले एक वर्ष के लिए अपने नित्य क्रम का हिस्सा बना लीजिए। अगली बर्थडे या एनिवर्सरी पे आपके कमेंट्स पढ़ने के लिए हम उत्सुक रहेंगे। RUPEN R. Shah नाम के इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ वाला बेल आइकॉन दबा दीजिए और उसके बाद तीन ऑप्शंस आएंगे, ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। हमसे अगर लाइफ के किसी प्रॉब्लम के लिए सॉल्यूशन चाहते हैं, स्वागत है आपका। WhatsApp number nine seven one four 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 three one one zero, nine seven one four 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 three one one zero. Call मत कीजिएगा, कॉल्स हम नहीं ले पाएंगे। अपना नाम, बर्थ डिटेल्स और प्रॉब्लम्स डिटेल्स के साथ व्हाट्सअप नंबर के ऊपर लिख दीजिए। अक्षय जी आपको वहाँ पे मिलेंगे, प्रोसीजर वहाँ पे समझा दिया जाएगा। नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद।